भाई जैसा कि हम सभी को पता है कि यहां पे Airtel और Vodafone Idea V ने अपने Recharge Plan के Prices को बढ़ा दिया है तो ऐसे में यहां पे V के तरफ से एक खमाल का ओफर निकल किया है जो की Data Delight के नाम से जाना जाता है तो ऐसे में यह Data Delight क्या है कैसे मिलेगा इसमें आपको 2GV का Free Data मिलेगा तो वो Free Data कैसे मिलेगा सारी बाते आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा और यहां पे Vodafone Idea V ने अपने Double Data Benefit को पूरी तरह से अपने Plan से हटा दिया है कि इन्हों ने यहां पे V Hero Unlimited Plans को नहीं बंद किया है तो यहां पे V Hero Unlimited Plans क्या होता है देखे यह कुछ ऐसे Plans हैं जिसमें यहां पे कुछ आपको Special Benefit मिलता है जैसे कि Wing All Night उसी के साथ यहां पे अब एक Data Delight का भी Option आड़ किया गया है इसके साथ ही साथ यहां पे आपको Weekend Data Rollover Offer का भी Benefit मिलता है सारी चीजे बताता हूँ आपको एक-एक करके तो देखे Wing All Night का मतलब यह है कि यहां पे आपको रात 12 बजी से 6 बजी तक Unlimited Data मिलता है तो आप अगर आप कुछ specific plans के साथ जाते हैं तो यहां पे आपको Night में Free Data का Benefit मिलेगा यानि कि Unlimited Data होता है और इसी के साथ-साथ यहां पे Weekend Data Rollover Offer का भी Benefit मिलता है इसका मतलब यह है कि अगर आप यहां पे जो भी आपका Daily Data मिलता है आपको दो जीवी डेटा मिलता है आप दिन का एक जीवी डेटा यूज करते हैं तो आपका एक जीवी जो डेटा है वो अगर डेली का Add कर दिया जाए तो यहां पे सारा जो डेटा है वो Saturday और Sunday में आपको दे दिया जाता है ऐसे Monday से Friday तक जीटना भी डेटा आपका बच जाता है वो डेटा आपको Saturday और रवीवार को मतलब सनीवार और रवीवार को आपको दे दिया जाता है तो देखे डाटा दिलाइट का मतलब यह है जिसे हम normally क्या होता है जब कोई भी plan हम रिचार्ज करते हैं तो वहां यहां पे daily data मिलता है तो यहां पर कई बर क्या होता है कि यहां पे हमें जो daily data मिलता है मान लीजिए अगर 2GB हमें रोज का मिल रहा है और वो 2GB हमारा खतम हो गया तो हमें अलग से रिचार्ज करना पड़ता है अगर हमें थोड़ा और data की requirement हो या जरूरत हो तो ऐसे में अलग से रिचार्ज करना पड़ेगा लेकिन ये data delight वाला option काफी कमाल का है इसमें क्या है कि आपको 2GB का data मिल जाएगा एक महीने के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ 2GB data मिल जाता है अगर आप We Hero Unlimited plan के साथ जाते हैं तो यहाँ पे जो 2GB का data आपको दिया जा रहा है वो 2GB का data अपने आप से activate नहीं होने वाला है उसे आपको activate करना पड़ेगा और ये चीज़ आप note का लीजे कि अगर आपने We Hero Unlimited plan से रिचार्ज किया है तो ही आपको ये data benefit मिलेगा अब We Hero Unlimited plans में कौन-कौन से plans हैं उसके बारे में अभी मैं आपको बताऊंगा कुछ समय बाद लेकिन उससे पहले आपको ये बतायता हूँ कि अगर ये 2GB का data जो आपको मिल रहा है वो आप कैसे आपको मिलेगा मतलब कैसे आप claim कर सकते हैं तो देखिए यहाँ पे इन्होंने बताया है कि यहाँ पे My We application जो आता है उसमें भी जाके आप इसे activate कर सकते हैं लेकिन अगर वहाँ पे आपको वो option देखने के लिए नहीं मिलता है तो आपको एक number पे call करना है जो कि आपको screen पे दिख रहा होगा 121249 इस पे आप जैसी call करते हैं तो उसके बाद आपका जो data है यह 2GV वाला वो activate कर दिया जाएगा अब भाई 2GV यहाँ पे बताया तो जा रहा है लेकिन exactly 2GV का data आपको नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं up to लिखा हुआ है यानि कि 2GV तक आपको data मिल जाएगा तो जब भी आपका daily data limit खतम होता है तो आप इस वाले number पे call कर सकते हैं तो अगर आपने hero unlimited plan के साथ recharge किया है तो आपको 2GV तक data दे दिया जाएगा तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि we hero unlimited plans में कौन-कौन से plans हैं देखिए आपके screen पे आपको दिख रहा होगा और data delight के बारे में आपको detail में बता दिया तो बस यही था इस वाले वीडियो में उमीद है आपको पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा और इसे share भी करिएगा मैं मिलता हूँ आप सेटली वीडियो में बाए